साथियों नमस्कार, मैं Onkar Goswami आपका इस चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम काव्य लक्षण के बारे में बात करने वाले हैं। काव्य लक्षण में भी संस्कृत के आचार्यों द्वारा प्रदत्त जो परिभाषाएं हैं उस पर बात करने वाले हैं और विशेष रूप से परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण परिभाषाओं पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं काव्य लक्षण में भरत मुनि की, जिनका ग्रंथ है नाट्यशास्त्र। नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने लिखा है, मृदु ललिता, गूढ़ शब्दार्थहीनता, सर्व सुगमता, युक्तिमत्ता, नृत्योपगीता तथा विविध रसों को प्रवाहित करने वाली संधि युक्त रचना को काव्य कहा है। यह परिभाषा भरत मुनि के अनुसार नाट्यशास्त्र के ग्रंथ में है, उसका हिंदी अनुवाद है। कई बार परिभाषा ज्यों की त्यों पूछी जाती है और कई बार परीक्षाओं का जो परिभाषाएं हैं उनका हिंदी रूपांतरण भी पूछ लिया जाता है, तो हमें दोनों दृष्टि से इसका अध्ययन करना है। फिर आगे हम बात करते हैं भामह की। भामह का जो ग्रंथ है काव्यालंकार, उसमें परिभाषा दी गई है काव्य की, शब्दार्थो सहितो काव्यम। कई बार पूछी गई है यह परिभाषा। शब्द और अर्थ का सहभाव ही काव्य है, यह बात कही गई है भामह के इस काव्यालंकार ग्रंथ में। काव्य के दो प्रकार होते हैं, गद्य और पद्य। रुद्रट ने काव्यालंकार ग्रंथ में काव्य के लक्षण बताए हैं, ननु शब्दार्थो काव्यम। यह परिभाषा ज्यों की त्यों पूछी जाती है। इसके अलावा दंडी की परिभाषा भी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। उनके अनुसार काव्य शरीरम तावत इष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली। इनका जो ग्रंथ है काव्यादर्श, उसमें यह परिभाषा दी गई है और इष्ट अर्थ से युक्त पदावली काव्य है, इसका हिंदी अर्थ है। इसके अतिरिक्त काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, अलंकार के संबंध में यह परिभाषा दी गई है दंडी के द्वारा। अगली परिभाषा दी गई है अग्नि पुराणकार के द्वारा। उनकी जो परिभाषा है वो इस प्रकार है, इष्ट अर्थ को संक्षेप में प्रकट कर देने वाली वह वह पदावली काव्य है जिसमें अलंकार स्पष्ट रूप से दिखाई पड़े तथा वह गुण सहित व दोष रहित हो। यह परिभाषा का हिंदी रूपांतर है। मूल परिभाषा है वो इस प्रकार है, संक्षेपात काव्यम वाक्यम इष्ट अर्थ व्यवच्छिन्ना पदावली काव्यम स्फुरत अलंकारम गुण वत दोष वर्जितम।
वामन की कृति है काव्यालंकार सूत्रवृत्ति। इसमें काव्य का लक्षण के संबंध में बात कही गई है। गुण तथा अलंकार से संस्कारित शब्द तथा अर्थ काव्य है। और इसकी जो परिभाषा है, मूल परिभाषा, वह है काव्य शब्दों यम गुणालंकार संस्कृतयो शब्दार्थ। फिर परिभाषा दे रखी है कुंतक की, शब्दार्थो सहितो वक्र कवि व्यापार शालिनी, यह परिभाषा है कुंतक की। इनका जो ग्रंथ है वक्रोक्ति जीवितम, उसमें उन्होंने यह परिभाषा दी है। इसका हिंदी रूपांतर होता है कवि कौशल युक्त वक्रतापूर्ण कथन जो काव्य मर्मज्ञों को आह्लादित करे काव्य कहलाता है। इसी प्रकार आनंदवर्धन की परिभाषा शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम, इनका जो ग्रंथ है ध्वन्यालोक, उसमें यह परिभाषा दी दी गई है। और इसका जो हिंदी रूपांतर है वो है शब्द और अर्थ का चमत्कारी स्वभाव काव्य है। फिर mammat की परिभाषा है, महत्वपूर्ण परिभाषा है, और इनका जो ग्रंथ है काव्य प्रकाश, उसमें यह परिभाषा दे रखी है। तद अदोषो शब्दार्थो सगुण वन अलंकृति पुनः क्वापि, अर्थात दोष रहित गुण सहित और कहीं कहीं अलंकार शून्य शब्दार्थ काव्य है। विश्वनाथ की परिभाषा बहुत बार पूछी गई है परीक्षाओं में, और इनका ग्रंथ है साहित्य दर्पण, उसमें यह परिभाषा दी गई है वाक्यम रसात्मकम काव्यम, अर्थात रसात्मक वाक्य ही काव्य है। जगन्नाथ की परिभाषा भी बहुत बार पूछी गई है परीक्षाओं में। रस गंगाधर ग्रंथ है इनका, और उसमें लिखा है रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, अर्थात रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले शब्द काव्य है। आचार्य हेमचंद्र, जिनका ग्रंथ है काव्यानुशासन, उसमें वे लिखते हैं अदोषो सगुणोसालंकारो च शब्दार्थो काव्यम, अर्थात दोषों से रहित गुणों व अलंकारों से युक्त शब्दार्थ काव्य कहलाता है। तो ये महत्वपूर्ण परिभाषाएं थी संस्कृत के आचार्यों की, परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आपको बार-बार इन परिभाषाओं को याद करने का अभ्यास करना है। इसी तरह के नए वीडियो में फिर मिलते हैं। चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को पहुंचाएं, शेयर करें और लाइक करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।